देश की रादीती का हर रंग दिखा है देश के सबसे नुभवी, सबसे सीरने नेताओं में से एक एक ऐसे नेता जिन्होंने नजाने कितनों को कुर्सी पर बिठाया, नजाने कितनों को कुर्सी से उतारा प्लीज वेलकम देश के सबसे सीधने नेताओं में से एक गुलाम नभी आजाद और आपके अदालत में आजाद साब के लिए जैज का चुनाव करना मुश्किल था इतना लंबा पच्छास साल का पुलिटिकल करियर मैं आमतिल कर रहा हूँ राजनी तेके का नुहवी नेता फॉर्बर यूनियन मिनिस्टर आज के जज़ दिनेश त्रिवेदी को और इससे पहले कि आपके अदालत में इज़ामाज सवालात का सिलस्रा शुरू करें आज के जज़ दिनेश त्रिवेदी के ज़ादा चाहेंगे आज की कारवाई शुरू करने के लिए और इससे पहले कि आजा साँ पर आप और अज़ाम लगें एक नज़र डालेंगे घुलम नबी आजाद के पॉल्यकल करियर पर गुलम नबी आजाद देश के सबसे सीनियर पोलिटिकल लीडर्स में से एक है घुलम नबी आजाद ने 50 साल पहले कॉंग्रिस ज بين की थी पश्मीर में कॉंग्रेस के ब्लॉक लेवल सेक्रेटरी के रूप में काम शुरू करने वाले घुलाम नभी आजाद कॉंग्रेस में गई स्टेट लेवल पॉजिशन्स पर रहे नाशनल लेवल पर इनकी पहचान बनी जब ये यूथ कॉंग्रेस के नाशनल प्रेजिडेंट गुलाम नभी आजाद में कॉंग्रेस के जेनरल सेक्रेटरी की पुजिशन पर सबसे ज्यादा साल तक काम करने का रिकॉर्ड बनाया खरीब 35 साल तक गुलाम नभी आजाद कॉंग्रेस पार्लियमेंटरी बोर्ड और वरकिंग कमेटी के मेंबर रहे ये वो वक्त था जब ज्यादतर टाइम केंदर में कॉंग्रेस की सरकार थी घुलाम नभी आजाद 1987 से 2014 तक कॉंग्रेस की जो भी सरकार बनी उसमें मिनिस्टर रहे गुलाम नभी आजाद उन गिने चुने नेताओं में से हैं जिने पार्टी के चार-चार प्रधान मंत्रियों इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, नरसिम्हा राव और मन्मोहन सिंग की सरकारों में मंत्री बनाया गया गुलाम नभी आजाद 2005 से 2008 के दौरान जम्मु कश्मीर के चीफ मिनिस्टर रहे इन्होंने साथ साल राज्य सभा में विरोधी दल के नेता की जिम्मेदारी भी सभाली फिर अगस्त 2022 में गुलाम नभी आजाद में कॉंग्रेस पार्टी से इस्तीफा देकर सब को चौंका दिया डेमोक्रेटिव प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी के अध्यक्ष गुलाम नभी आजाद आजकर चर्चा में है अपनी आटोबाइग्रफी आजाद को लेकर संजय गांधी से लेकर इंदिरा गांधी, राजीव गांधी और सूनिया गांधी के खरीबी रहे गुलाम नभी आजाद आपकी अदालत में अपनी पैरवी खुद करेंगे आईए शुरू करते हैं आज का ये खास मुकदमा गुलाम नभी आजाद पर, आपकी अदालत में पहला इल्जाद आपकी अदालत में देश के सबसे सीनियर लीडर्स में से एक गुलाम नभी आजाद पर इल्जाम है कि ये बेवफा निकले अजासाब जब से आपकी किताब आई है कॉंग्रेस के आपके पूरानी साथे कह रहे हैं कि किस्सा ये क्या हो गया ऐ दोस्तों बेवफा हो गया कोई कह रहा है वफा जिन से की बेवफा हो गया और कॉंग्रेस पार्टी के आफिचर प्रवक्ता ने आपके लिए एक शेर रज़ किया है गम इस बात का नहीं कि ये बेवफा हो गया अफसोस इस बात का है चाथा क्या हो गया जो कहते हैं कि क्या से क्या हो गया वही तो जिमेंधार हैं इस चीज़ के लिए क्या से क्या हो गया और मैं बेवफा नहीं हूँ बलके बावफा हूँ बेवफा तो वो हैं कि जिनको सब कुछ नजर भी आ रहा है लेकिन फिर भी वो हिम्मत नहीं है लेडरिशिप को कहने कि सब कुछ बरबाद हो चुका है वो बेवफा है जो अपने लेडर को धोका दे अपनी पार्टी को धोखा दें और उनको ये कहें ये न कहने की जुरत हो और हिम्बत हो कि पार्टी तबा बरबाद हो गई है ये पार्टी जो हिंदुस्तान की 34-35 स्टेटों में राज करती थी पार्लिमेंट में एक वकद 414 सीटें ली वो दो एलेक्शनों में 50-55 सीटें नहीं ले सकती है और लीडर अपूशन नहीं बना सकती है वो बेबवा हैं वो धोका दे रहे अपनी पार्टी को सब को जानके भी लीडर को कहते नहीं कहते हैं हिम्मत नहीं है कि तुम गलत कर रहे हो उनको अजास हाब आप से इभवात की शेक अपने है कि आप कंगेस से लोग हो गए उनका कहना ये है कि तुम राहूल को न चाहो तो कोई बात नहीं मोधी को चाहोगे तो मुश्किल होगी नहम मोधी जी को चाहते हैं और नहम रहल जी को न चाहते है सवाल girlfriend का नहीं है wife friend का नहीं है सवाल हिंदोस्तान की Rajenita का है कि कौन सा कैप्टन इसको उड़ोबाने की कोशिश कर रहे है और कौन सा कैप्टन इसको किनारे पर पहुंचाने की कोशिश कर रहे है वहां मैं उसका धनम नहीं देखूँगा, उसकी शेकल नहीं देखूँगा, उसका काम देखूँगा इंद्रा गांदी थी, हाँ चलाते थे, राजिव गांदी थे, चलाते थे, नहरु थे, चलाते थे, अपने देश को भी चलाते थे, दुनिया को भी चलाते थे मिस्स गांदी को तो प्राइमिस्टर बनने का मौका नहीं मिला लेकिन पीछे से वो भी चलाती थी लेकिन आज क्या बात कि पार्टी नहीं चलती सिर्फ गाली देने से इंसान लीडर नहीं बनता गाली देना भी राजनीती में सोफिस्टिकेड़ गाली चलती है लेकिन स्ट्रीट लेंग्वीज नी चलती है और वो भी कभी हुआ 24 गंटे नीज से उठके आप किसी को गाली दोगे सोने से पहले फिर गाली दोगे इससे ना देश बनेगी ना दुनिया बनेगी ना कोई पावर में आ सकता आप कहरें कि राजनी जी शिप को डुबा रहे हैं और मोदी जी चला रहे हैं इस वक्त वही हो रहा है अब कैप्टन बनने के लिए अगर मोदी शहाब 24 गाली 7 काम करते हैं तो उनको 24 मिनिट्स भी तो काम करना पड़ गया ना 24 मिनिट्स भी काम नहीं करोगे तो आप कैसे परधान मंतरी बनोगे मेरे पूरी शहरन बोती राहुल गांदी के साथ मैंने उनके बाप के साथ भी मंतरी रहा हूँ और पार्टी में भी रहा उनके बाप के साथ मैं उनकी दादी के साथ भी 32 साल की उमर में मंतरी बना उससे पहले यूथ कांग्रेस में 28 सुना 30 साल की उमर में मैंने इंद्रा गांदी के साथ काम किया वो 24 गंटे काम, 20 गंटे काम करती थी राजीव गांदी बीस घंटे काम करते थे ये बीस मिनिट क्यों नहीं करते तो उन्होंने बीस बीस घंटे किया तो परधान मंतरी बने ये बीस मिनिट में ही काम करके परधान मंतरी बनना चाहते तो नहीं है पॉसिबल मैंने बीस बीस घंटे काम किया मैं आज भी 18, 70 प्लस हूँ, मैं 18 गिंटे आज भी काम करता हूँ, नई पार्टी बनाई है, मैं 2 बज़े तक बैठता हूँ, दो उसे मिलता हूँ, सवाँ फिर 6 बज़े शुरू कर देता हूँ जब आप ऐसी बाते हैं, वो कहते हैं कि इनकी पार्टी का नाम आज़ाद है, यह सिर्फ नाम के आज़ाद है, किताब का नाम आज़ाद रख लिया, लेकिन मोदी को गुलाम हो गए है, गुलाम किसी का नहीं है, यह सोचना ही गुलाम, यह सोचना ही कि किसी अच्छे को अच् धार शाठस साबनी ने लिखी, ये मोदी जी ने लिखी है, और ये किताब लिखी गई है और कॉंग्रेस को डेमॉलिश करने के लिए। और उनने लिखी है तब तो उनको बहुत खुश होना चाहिए फिर उनको गिला है कि मोदी ने उनकी तारिफ कि नी की उनको तब खुश होना चाहिए उनके नाना दादी और बाप की तारिफ करता है दोसरी बात वो अपने कारे से और नकाम करने से वो मुदी जी को स्रांग कर रहे ह् something कर रहे हैं जिते बात नहीं तो मुदी जी को कम्जोर करने के लिए कहता था कि कांग्रेस में परिवर्तन लाओ ब्लॉक लेवल पर एलेक्शन करो डिस्डिक लेवल पर election करो state level पे election करो working committee पे election करो यहां तो 26 साल से election ही नहीं हुए अभी तो हुआ मेलिकार्द गुन खर गए इतने senior leader कांग्रेस के अज़क्ष बन गए national president के election से पहले block का election होना चाहिए district का election होना चाहिए state का election होना चाहिए और वो लोग चुनेंगे block का तो election किया नहीं डिस्टिक का election नहीं किया सीधे national president का किया और voter list के बगहरी किया कुछ को तो voter list election होने खतम होने तक नहीं देते और कोई voter list उस दिन फोन पे बताते हुए लेकिन कुछ तो हुआ करगे जी अद्धिक्ष में है तो मैंने चाहता हूँ कि वो उनका डॉन ग्रेट करो और जो सबसे important है 26 साल से आप working committee उसका election कब हुआ 26 साल पहले 97 में इसली सेजरी में कैलकटा सीता रामकेजरी 26 साल से हुआ नहीं क्यों नहीं हुआ क्योंकि elected working committee को president हटा नहीं सकता क्योंकि elected हैं लेकिन इनको हर दूसरे दिन change करता पड़ता है president इसने अगर कोई ज्यादा बोला इसको हटा दो उसकी जगन दूसरा बनाओ इसने जरा letter गुलावन भी आजाज जैसे आदमें ने letter लिखा उसको हटाओ तो दूसरा बनाओ तो यह कहां की democracy है तो Congress बनेगी कहां तो election working committee का भी नहीं हुआ और दूसरी बात दुनिया के लिए इस आपके चैनल के दौरा करोडूं लोग देखते हैं विदान सबा की सतर परिशट टिक्टें तुम गलत आदमियों को देते हो विदान सबा में भी पार्लिमेंट में भी election टिकेट बांटने वाली committee जो है इसको change करो वो करो जो आज राजनिती में active है जो आज कहेगा कि तामिल नाडूं में ये काम करता है ये नहीं करता है ये सक्रिये हैं ये नहीं है जो बंगाल में कहेगा कि ये सक्रिये नहीं है ये लेकिन जो 15 साल पहले खुदी रिटायर हुआ राजनेती से और 26 साल पहले की बात करने वाला वो टिकेट विसे आएगा तो आपको 40 सीटे नहीं आएंगी तो क्या आएंगी और फिर भी आप कांगरस को धोका दे रहे हैं कि वो धोका दे रहे हैं को में कम जो किहाए ये थैक करो तो ठीक करने सब जानतें कि ये लेक्शन कंट 2006KA कोई मतलब नहीं है कि सब राउल जी ताय कर देते ये कि सको टिकट देती कि शो लाड़ाना है कि से तो इस equipped को वरबादिया होग उस अगर वर्किंग कमिटी जो फील्ड में काम करते हैं वो अच्छे आपको नाम देंगे लेकिन अगर एक आदमी दिल्ली बैठकर जो उसको पताई नहीं है वो टिकट देगा तो 40 सीटे कभी 20 भी आ जाएंगी अब देखिए दिगविजे सिंग तो आपकी उमर के हैं उतनी अनुभवी हैं कॉंग्रेस के उन्होंने कहा कि अगुलाम नभी आजाद कॉंग्रेस को डिमॉलिश करना चाहते हैं हमने तो उनकी नई पार्टी को डिमॉलिश कर दिया अंदर बैठ कर वो भी यही कहते हैं hum roll, लगी ने होना है, हमको भी जाना चाहता है, लिकिन हिमत भी तो होनी चाहिए. वो तो भारच जोड़ो यातरा में चल रहे थे उनके साथ. चलने से क्या हुआ कि? चलने से जो छवी थी पप्पू की वो बदल के एक तपस्वी की हो गया मैं उस नाम पर नहीं जाता हूँ क्योंकि बहुत अच्छी फैमिली के है तो बड़ा बुरा लगता है कि जिस फैमिली के साथ हमारी इतनी एसोसेशन हो उसकी नंदा करें लेकिन हमने अंदर बैठ कर जितना हमसे प्रयास हो सकता है वो किया सुनानी सुनानी अब इसमें क्या है या तो कौने में चुप करके बैठ जाओ या एसिडिटी हो जाए एसिडिटी टेंशन से होती न हम जब यह कहते हैं यह हो सकता लेकिन कोई आदमी करता नहीं है या आपको संसिरली पार्टी चलानी है मैं मुद्धे बताता हूँ मुद्धा है मुद्धी चौर है अड़ानी चौर मुझे कोई तकलिफ ने मुझे कोई रिश्दार दे लेकिन एक दफ़ा कोगे ना दो दफ़ा कोगे चार दफ़ा दस दफ़ा कि नाव साल कोगे नाव साल कुण इंसान इस देश में है जो एक ही मुद्धा कहेगा उसके बगए कुछ कहेगा है नहीं हमारी करोडों लोग बेरोजगार है पड़े लिखे इनके पास कोई जाब नहीं है ये प्रॉब्लम है आजासाब वो कहते हैं सारे मोधी चोर हैं आप एक भी मोधी को चोर नहीं कहते हैं वो कहें मैंने कब कहा आप तो नहीं कहते हैं लेकिन नाव साल तो नहीं कह सकते ना इस देश में एक सो तीस करोड लोग रहते हैं एक सो तीस करोड की दस हजार करोड समस्याएं है तो आपको दो ही समस्याएं क्यों नजर आ रही और वो आपकी समस्याएं है वो अनप्लाइड यूथ की समस्याएं नहीं है वो जिसकी क्या कहते हैं महंगाई है वो उनका समस्या नहीं है ये बात आपने उनको कही सामने मुपर हम लोग ने वरकिंग कमेड़ी में ये चीज़ उचें कि कि आपका ये मुद्दा गलत है और जो भी उनको कहेगे या आपका मुद्दा गलत है कहा तो मुधी के साथ हूँ तो आप कैसे आदमे का क्या करूगे? आप किसी को सला दोगे और कोगे नहीं, आप मेरे दुश्मन से मिले होगे। तो आप ठीक कैसे होगे? मोदी जी आप के लिए पारलमेंट में रोएं, सिस्किया बन जाएं, बारा मिनट आपकि तारीव करें, तो ये तो कही जाएगा कि आप मुदी जी से मिले हुएं मैं दौा करता हूँ कि राहुल जी भी इस तरह का कोई काम करे कि इसके लिए मुदी जी रोए पहले आपको लगता था मुदी जी कुरूड है बीवी बच्चे नहीं है किसी ये परवाद नहीं करते लेकिन फिर आपका थिंकिंग बदली देखो मुदी जी को मैं नाइन्टी से जानता जब ये जनल सेक्रेटरी थे पार्टी के मैं भी जनल सेक्रेटरी नेशनल जनल अटल जी के जमाने तब हमारा एंकाउंटर होता था जैसे आज जा अपने बुलाएं तो कभी वो सामने हैं उनसे सवाल ये बीज़ेपी वर्सिस कांग्रस फिर हम दोनों चीफ मिनसर रहे वो भी चीफ मिनस थे जब वो अपने स्टेट के मैं अपने तब समन्द रहे लेकिन मैं इतनी नज़्दीक से झी जाना फिर साथ साल में लीडरा पूशन रहा वो साथ साल परदान मतरी वो अभी भी परदान मतरी लेकिन ज्यादा मिलना जूलना लेकिन मीटिंग हर सेशन में दो तीन मीटिंगیں होती थी उनमें उनका लिसनर बड़े थे, सुनते करूड है कई चीज़ों में साथ साल मैंने इनके खिलाब बहुत बोला इस लीडरा पोशन आमने सामने जैसे हम आमने सामने हैं आमने सामने विरूद करता बड़ा पश्कुल होता है तो एक घंटा मैं हर भाशन में इनके आमने सामने कहता था आपकी यह पालसी गलत है यह पा बेडागर क्या यह क्या जो अच्छा भी करता था मैंने कभी नहीं बताया क्या आपने अच्छा किया शायद मेरी गलती वरना राहुल गांदी मुझे पहले से ही कहते हैं कि यह BGP वाले लेकिन जब मेरा पार्लिमेंट से रिटाइर्मेंट हो गया मेरी अवदी खतम होगी क्योंकि जम्मो किश्मीर में वो भी मोदी जी की वज़े से वरना मैं अभी पार्लिमेंट में होता तो उन्होंने मेरा नुक्सान भी किया क्योंकि मैं जम्मो किश्मीर से चुन के आता था वहां की विधानसवा राजसवा भेज दी तो वो विधानसवा उन्होंने भंग की है चार-पांच साल से वहां गौर्णर रूल है तो विधानसवा ही नहीं थी तो मुझे कोन चुनता यह आपकी बेवफाई का सबूत है त वहाई तो मेरा गुसा तो वराबर उन्पर जा रही था उनका गुसा भी सुभाविक होने चाहे था कि मैं साथ साल उनका विरूद किया लेकिन जब उन्होंने भाशन किया अलवधाई भाशन तो मेरा दृश्पूर बदल गया कि यह आदमी कुरूड हो सकता इसकी और हमार विचारधारा मिलती नहीं है शायद इनकी विचारधारा से देश में अखसान हो रहा लेकिन जब उन्हें भाशन शुरू किया तो मुझे मौधी की का दूसरा चेहरा भी नज़र आया एक स्टेट्समेन का प्राइमेंस क्यी चीज़ें गलती करता हैं यह नहीं मैं कहूंग लेकिन जस तरह से वो रोए और एक ऐसे दर्श को दोबारा मेरे सामने लाया जिसमें वो भी रोए और मैं भी रोया उसने क्यों रोया असली यह मेरी जुदाई थी नहीं थी या कोई बॉई फ्रेंट गर्ल फ्रेंट का बामना नहीं था एक इनसानियत पर वोई क्योंकि ज पेसेंजर लेकर टूरिस बस कश्मीर आई थी और सुबा सुबा ही मुझे सी आईडी ने बताया यह गुजरात की पेसेंजर की बस थी और उस पर हमला हो गया गर्नेर्ट से और कुछ लोग मर गए और कुछ लोग जखमी है तो मेरे पास जो कपड़े उस वोगे तैयार ना बच्चे मेरे टाउंग मेरे हमारा बाप मर गया हमारी मा मर गया उनकी फैमली मेंबर तो मुझे मैं बे बाहर रोया जोर से चलाते चलाते इसी भी मुझे जी गुजरात चिपने से उनका फ़ोन आया तो शाम को जब मैं अलविदा करना एरपोर्ट पे गया सियाफ कर लें या डेड़ बाडीज को तो जहाज में फिर पकड़ लिया इन लोगों ने गाली नहीं दी थी पकड़े और रोये मेरे टांगें पकड़ पकड़े कर औरतें भी और बच्चे भी मैं फिर रोया फिर में से एमका फोन आया तो मैंने रोते रोते ही उनसे बात की तो वो जो के लोग तो गुजरात के थे और वो प्राइमिनस्ट ने कहा कि लोग गुजरात के थे और चीफ पनसर रो रहा जैसे इनके परिवार का कोई आदमी मर रहा तो इसलिए में से लूट करता हूँ तो वो चोक हो गो गो और फिर मैंने प्राइमिनस्ट के बाद मैं बोला मैं सबसे रास में बोला जब बहुत सबी लीडर बोले सबी नितार तो मैं भी उसी दृश्च को बेयान कर रहा था तो मैं खुद चोक हो गया तो उस एक वाका को बयान कर रहने पर प्राइमिस्ट भी रोई मैं भी रोया और मुझे आफसोस है कि उस चीज़ को ये पुलिटिकल करते हैं इन्हों ने तो पूछा भी नहीं एक दफ़ा अब चीफिनस्ट हो तो कौन मरा गुजरात का कैसे मरा आज तक नहीं पूछा ये तो उसका मतलब ये निकाल रहे हैं कि इनकी वफ़ादारी बोदीजी से है राहूल गांधी को लोकसभा की मेंबरशिप गई दो दिन के अंदर उनसे मकान खाली करवा लिया आजास साब दो साल से एमपी नहीं है वो अपने मकान में रह रहे हैं यूकरीन जाएं ज़र चार साल बैठें उन बंदूकों के बीच में जैसे हम पंजाब गए थे या कश्मीर में गए थे और उनकी जाने बचाएं उदर से आके मोदी अपना बंगला खाली करके उनको दे देगा प्राइमिस रास में बैठों करशा हम इन इतनी ये 16 दफा मि प्राइमिस्टर मकान नहीं देगा और बैंठ मकान का किराया देता हूँ मकान का भी भिजनी का भी पानी का मुफ़त ही रेखता उठ्छे आप पर जितना खतरा है उसको मैं जानता हूं उसके एसाप से आपको मकान देना गलत नहीं है वो कह रहे हैं कि इनसे क्यों खाली कर आप खुज नहीं करेंगे। जितन परशाद भी कलोज थे वो भी जीवी के मंतरी हैं दूसरी सुश्मिता थी उसको भी एमपी बनाया था वो भी इनकी हम उमर है इनकी छोड़ी हमर महला कांगरिस की नेशनल प्रिजनर वो चली की मम टेमसी में एमपी बन गी तो इनके तो सब यूथ वाले ही छोड़ के जा रहे हैं क्यों जा रहे हैं इनके सबाव से हमंता की काहनी तो हमने सुनिया वो मिलने गए थे और उन्हें का कि राउल गांदी कुट्टे को बिस्किट खिलाते रहे मुझसे बात नहीं की हमंता की तो काहनी मैंने वो इसमें लिखी है क्योंकि मिस्स गांदी ने मेरे को ही भेजा था यहां कि देखो बहुमत हमंता का है यहां तब मैं लीडर पोश्ट था सुननेगर से मुझे बलाया है कि यहां विवाद हो रहा है उसने वोट अफ हमंता ने सीम के खिराफ वोट अफ नो कांफिडेंस लिया है तो आप करो इसका अलेक्शन करो तो मैंने ही अपने घर में दिली के घर में हमंता को बलाया उसके साथ 45 है में ले थे सीम को बलाया उसके साथ है में ले थे और बेसिस गांदी ने कहा कि जाओ जिसके पास 45 उसको चुनो लीडर मैं जा रहा था सुबा शाम को राहुल गादी का फोन आया कि आप नहीं जा रहें सुबा मुझे मिले सुबा मिलने गया तो सीम उनके पास बैठा था तो कहा नहीं यही चलेगा तो मैंने कहा हमनता के पास मिजरिटी उनके पास साथ है उनके पास 45 है वो भाग जाएगा का भाग दे दो मैं नार्थीस का वो इंचार्ज है तो फर क्या हुआ तो भागना है तो भाग या तो आज क्यूं रो रहे हैं उसने पूरे आर्थ स्टेटें यह नार्थीस की जिनका वो इंचार्ज था तो फिर भी कहते हैं कि कांग्रिस का भला काम कर रहे कांग्रिस से भला काम कर रहे कि मुध्दी साब का काम कर रहे कैपिन अमर्इंदर सीकh के साथ क्या हुआ? वो तो मुक्हि मंतरी थे वो भी है वो भी इसमें दिखा है और वो भी वर्किंट कमीटी में में उठाए है अब पूरी वर्किंट कमीटी की बताऊँगा? नहीं थोड़ा बताऊँगा थोड़े बता दीजिये लेकिन सच बता दीजे मैं तो सच के माम देख उस माम देख मैंने वरकिंग कमीटी उसके बाद बेडा गरक होने के बाद बुला जब बुलाई तो मैंने वदाए सबसे पहले यह है मुजर्म को पेश करो जिसने ये पंजाब डुबो दिया चार महिने पहली एलेक्शन से कौन बेवकूफ आदमी चीफ मिनिस्ट को चेंज करता है हमें तो छटी क्लास में गाउं में पढ़ाया था मिड स्ट्रीम घोड़े नहीं बदलते मिड स्ट्रीम घोड़ों बदले गए तक बह जाओगे घोड़ा बड़ा अच्छा गया था ना नवजोज सिंग सिद्धू हाँ ये वाकई है इतना बड़ा घोड़ा मैंने देखा नहीं जो पैसेंजर को लेकर खुद ही डूब जाए मैंने आज तक हंदोस्तान के 138 साल के नपड़ा है और 50 साल से देखा कि कोगरस प्रेजिडन नवजोद सिद्धू अलेक्शन में अलेक्शन तक्रीरों में कहता है ये जो चीफ मिनस्टे जूड बोला या आपसे प्रामिस जो कर रहा है गलत कर रहा क्योंकि ये जिसने जीत गई नहीं आणा ये चोर है इतना हैं नहीं उनकी बेटी भी अलेक्शन कमपेंड कर रही है पार्टी की कि हमारा चीफ मिनस्टे चोर है तो कौन गधा वोट देगा उस पार्टी को जिसका पार्टी प्रिजिडेंट वो और उसकी बेटी परचार करें कि हमारा चीफिनस जोर है हमारी पार्टी का चीफिनस जोर है तो वोट क्यों लोग देते तो जिसको सिलेक्शन करने वाला ऐसे प्रेजिडेंट आथ में का वो बीजेपी की मदद कर रहा है कि मैं कर रहा हूँ अब सुनाए कि राजस्तान में बगावत होने वाले सचिन पाइलेट काफी वक्त से उबल रहे है अब देखे मैं तो चाहता हूँ कांगरस जिन्दा रहे लेकिन कैप्टन खुदी चाहता है शिप ढूब जाए तो मैं कैसे बचाओ कैप्टन जाता कि जल्दी और जहां ज्यादा टर्बॉलेंट है उसमें ले जाओ यहां डूब नहीं रहा कम बगद अभी आदा 90% डूबा है लेकिन खोड़ा सा इसमें कुछ नजर आ रहा है उधर टर्बॉलेंट पानी में ले जाओ जल्दी डूब जाए शेयर ने कहा लेकिन है कि मेरी किष्टी वहां डूबी जहां पानी कम था तूबी तो पानी था यह तो रेत में डूब रहा है अजासा वो कहते हैं कि वो नफरत के बादार में मुखबत की दुकान खोलने निकले हैं तो कभी आप भी जाएंगे उस दुकान के उपर हमारी आदत शुरू से बच्पन से खुद कमाने की है दूसरों को खिलाने की कमा की हम किसी का हराम का नहीं खाते हैं किसी क्या भीक बांक है के नहीं नहीं खाते हैं वो भीक बांक की खाते हैं तारीफ करो जूता पालिश करो और अदेदो पुजिशन और हमारा विरूद करो मुध्दी का विरूद करो हमारे विरूद और मुध्दी से विरूद में पाउर में आ जाते हैं तो गॉड़ ब्लेस दे आई विश्दे मैं ब्रेक के बाद आपके अदालत में इल्दाम और सफावाला काई सुनिया जी से आपकी रिलेशन चीप थी उसको देख करके मुझे मज़ूर सुल्तानपुरी की वो लाइने याद आ रही है रहते थे कभी जिनके दिल में हम जान से प्यारों की तरह बैटे हैं उनी के कुचे में आज बनेगारों की तरह वेल्कम बैक आपकी अदालत में आज हमारे महमान है हिंदुस्तान के सबसे सीनर मोश नेताओं में से एक गुलाम नभी आजाद आपकी अदालत में सीनियर लीडर गुलाम नभी आजाद पर इल्जाम है कि ये एहसान फरामोश है आजा सब कॉंग्रिस और यह जज़ लोग आज कहा रहे कि पचास साल में कॉंग्रिस ने आपको क्या नहीं दिया यूज पॉंग्रिस का प्रेजिएर्ट बनाया रिकॉर्ड 2009 सरीडल बनाया पार्लिमेंटरी बोर्ड में आप रहे जब जब कॉंग्रिस की सरकारें आई चार चार बीज डाला है गर्मी में भी सर्दी में भी बर्प में भी जून के बेहनें भी जनवरी के बेहनें भी और खेती की है गुलावने भी आजाद ने दो रोटी खाई दिली में बेठे होने ने दस रोटी खाई जो खेत में गए भी नहीं तो गुलावने भी आजाद की उस खेती से जिनको ज्यादा फाइदा हूआ, उनका तो बताते ने, तो ये राहूल गांदी जी करके देखेंगे ना, स्थेटें आएंगे, मोधी जी कही दिकाई नहीं देखेंगे, तब सौनिय जी, जब मैं आठ स्टेट हूँ, मैं से साठ श्टेटें जिता के नहीं दाएंगे, तो किसके मंतरी बनाएंगे वहाँ ऐसे भी मंतरी हैं जोनोंने स्टेटी आज तक देखी नहीं है और मैं खुदी बड़ा सिंपल पॉर्टफोलियो लेता था जिसमें कोई पैसे का लैंडन नहीं हूँ सुनिय जी से आपकी रिलेशन्चिप थी उसको देख करके मुझे मज़ूर सुल्टानपुरी की वो लाइने याद आ रहे है रहते थे कभी जिनके दिल में हम जान से प्यारों की तरह बैटे हैं उन्हीं के कूचे में आज बनेगारों की तरह देखे हमारे जो आदर है रस्पेक्ट है मेरे ख्याल में उनको भी होगा उनको भी पिश्टावा होगा हमें भी पिश्टावा है लेकिन जो लोग जिमेदार हैं इसमें खाली रहुल गांदी जिमेदार नहीं है इसमें और भी जिमेदार हैं हमने उनका उलेख किया कि कौन डबाने आये है तो हम ही को कहा कि आप गलत बो रहें वो ठीक है तो डुबाने के लिये जो गए हैं वाहाँ वो डूब रहे हैं तुम डूब जाओ तो इतना सब हो रहा था सोनिया जी ने इंटर्वीन नहीं के आप निमने वो कहते हैं, वो मानते थे हां डुबाने वाले हमें मालूम हैं, लेकिन फिर भी उनी पर भरुसा करते हैं, हमारे सामने उसकी खिलाब बोलते थे उन डुबोने वालों के, ये डुबो देंगे, लेकिन भरुसा चलाते थे फिर भी किष्टी उनी से, तो जब डूबना ही चाह होगा आप तो हम कैसे आप की नगया पार कर सकते हैं अंब आप उसमें काफ empez Ra में टिली के गार्डटर में तके रिए मैं तीस-पेंटीस किसम के फूल होते हैं और हैड गाड़नर में खुद हूं कोविड में भीigent मैं edition था कोई कंपिटीटरी नहीं था अब कई सालों से में कंपिटीशन नहीं करता हूं कि विचारा कोई दूसरा भी जीत जाए अवरना हम ही जीतते जाए तो ताली आप अपने शौक पूरा करने के लिए बहुत टाइम लगाते हैं आठा धंटे खुर्पियां चलाते हैं गार्डन में तो राहूल जी विदेश जाने का शौक पूरा करते हैं उससे क्यों लोगों को प्रब्लम होती है देखो बहुत अच्छी बात आपने की मैं तो कहता हूँ कि वो अपने शौक जिन्दगी के जितने हैं और भी शौक है अच्छे इंसान हर इंसान को जिसको शौक नहीं है वेकारा दिए वो शोक करो इसको क्यों डिवा रहे हो जिसका शोक नहीं है जिस चीज का शोक नहीं है ये तो उनका एक मिशन है मोदी जी से लड़ाई लड़नी है जो आपको कहते हैं साथ साय एलो पी थे ठीक से नहीं लड़े सारी लड़ाई उनको लड़नी पड़ती थी ऐसी लड़ाई क्यों कर लड़ रहे हैं कि जिससे मौधी साब बीजेपी वाले सुबा से शाम तक आरती उता रहे हैं का कि ये रहे ये बात आपने ठीक पकड़ी है अब इतनी कहूंगे तो फिर तो कहेंगे ये आरसस है अब इता कहता है आपको इस चीज़ से भी प्रॉब्लम है कि जो नए जमानी की कैंपेन है जिसमें फेस्बूक है जिसमें ट्विटर है सोशल मीडिया है उस पर क्यों इतना ज़्यादा ध्यान दिया जाता है हाँ ये आज से मेरा सोच रही है स्तसी अठसी की बात है जब मैं जनल सेक्रेटरी था पार्टी का मैं सेम पड्रोडा को तब नहीं जानता था साइंस और टेकनोलोजी में अमेरिका में काम करते हैं अच्छा काम करते है राजीव गानी ने अपने प्राइमिस्टर आफिस में बूला मैं गया तु कहा ये सेम पड्रोडा है ये अमेरिका में काम करते है तो एगissements नई चीज़ तुम्हें दिखाओ मैं दिखाओ कंप्यूटर मैं ने कंप्यूटर नहीं दिखा था किसी ने नहीं दिखा था अंदुस्तान में मेरी कुलीक्स में भी बेबी I was the first person to see the computer तो कहा ये computer है तो इसका क्या काम है तो कहा इसमें सब दाम है तुम पूरी कंगरेसियों को बलाक तुम ये जो घूमते हो पंजाब गाउं गाउं जाते हैं वोदर गाउं गाउं जाते हैं कोई गाउं कि जाने की राजियों गांदी ने का था तुम यहां computer से ही उनको ये सब कर दो तो मैंने कहा भन्यवाद तो मैंने उनको सैम पेड्रोडा को बिचार है अमेरिका जाएए हमारे प्राइमिस्ट को खराब मत करिए हैं अच्छा भला प्राइमिस्ट है ये तमाशे दिखा के इसको खराब करो ये हिंदुस्तान है ये अमेरिका नहीं है पड़ता है, घर घर जाना पड़ता है, चाई पीना पड़ता है, खाट पे बैट लेता है। कि हिसाब से जाओ जनता में जरुब सवाल पुछना चाहते हैं राहुल जी और प्रेंका जी को आपने बच्वन से तेखा है तो दोनों में से आपके साफ से कौन सा नेशरल लीडर है मेरा काम नहीं है मैंने तो बच्चों की तरफ उनको देखा है और प्रेंका को तो मैं अहुल गांदी के खिलाफ मैंने हूँ राजिव गांदी जी का बेटा है ठीक है हम चाहते हैं सुस्त रहे आगे बढ़े मुझे सुर्फ उनसे एक ही रोश है जिस चीज में तुम्हारा इंटरस्ट नहीं है उस चीज को क्यों पकड़के रखो राजनीती इंद्रा गांदी 24 बाइ 7 थे राजिव गांदी 24 बाइ 7 थे नहरू 24 बाइ 7 थे लेकिन ये तो 24 मिनिट भी नहीं है और मुझे जी 26 बाइ 7 है दो घंटे वो कहीं हो शेंद्र तो एक सुपरसानिक गिरादों मैं खुश हूंगा मैं बीजी पी आइडियालोजी का नहीं है लेकिन वो तो F-16 है और आप रिक्षा भी नहीं हो तो जो आपके बसका नहीं है उसको छोड़ दो किसी जिसके बसका उसको दे दो लेकिन चलाना भी खुदी है और हिम्मद भी नहीं है ये लालिच जो होती बुरी बला तो राहुल जी से मेरी निवेदन है बंगान को लबी आयू दे दे सहथ दे दे लिकिन ये आपके बसका नहीं है अमें इतने साल मिनिस्ट रहा इंदुरा गानदी से लेकि मुझे मैंने कहा भाई ये फनांस फनांस मेरे कामर्स मेरे बसका नहीं है मुझे नहीं देना मुझे अभàiर सोशल सेटर में हेल्ठ है एजूकेशन है बाकी चीज़े म आदमी को इतना truthful तो होना चाहिए तो आपने कभी उनसे कहा नहीं तुमसे नहों पाएगा जो जो उनको कहे तुमसे हो नहीं पाएगा वो तुम प्रोमोदी हो इसलिए कह रहे मुझे उनका सिर्फ शब्द है ये गलत कर रहे हो अच्छा तुम प्रोमोदी हो इसलिए मीडिया कॉश्चन पूछेगा तुम प्रोमोदी हो अरे मीडिया का काम मुझे मिले चार पांच मीडिया वाले कि हमने सवाल पूछा हाँ तुम मोदी के भेजे हुए अरे आप इतने सवाल पूछते मीडिया का काम तो है या आकवर्ड सवाल तो वो आपसे प्यार थोड़ी करेगा मीडिया वाले का पेपर या टेलिविजन तब चलेगा जब आपको आकवर्ड पहुंचेगा सवाल पूछेगा और लीडर का काम है आकवर्ड निकलना वो आपको परोस के देगा कि अब मैं ये सवाल पूछूंगा ये जवाब दूँगा वो नहीं चलेगा एक दू दफ़ा चला हो अब रोज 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 तो नहीं चलेगा रोज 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 तो आपने वीवेक से अपनी बुदी से जवाब देना पड़ीगा मेडिया को भी चाहते हैं कि उनकी चाइस का और किसी ने इन कर्मीन सवाल प्रूशा तो मोधी को हूँ तो मोधी जी ये जैसे नहीं हुए भगवान हुए अरे मोधी जी अपना काम कर रहे हैं वो नहीं तुम्हें चेड़ते हैं अब जब आप आप ये बात नहीं मोधी जी भी खूब छिड़ते हैं सवाल है सवाल है ये 24 गिंटे वो एक टक बात है न तुम्हें एक ब्रेक के लुकेंगे और ब्रेक के बाद आपके अजालत में गुलामने वाज़ात पर सवालात और इज़ामात का आएगा लेकिन फ्रियंका गांधी को एक्टिव पॉलिटिक्स मिनाने में इतनी देर क्यों लगी फैमिली का ही फैसला था कि बेटी को नहीं लाना है सिर्फ बेटी को ही लाना है वेल्कम बैक आपके अजालत में आजमकुन्दा चला रहे हैं हिंदुस्तान के सबसे अनुभवी नेताओं में से एक गुलाम नबी आजाद पर आपके अदालत में अग्ला आपकी अदालत मेंiałद्री नीडर घुलाम नबी आजाद पर इल्जाम है कि इनकी बातों में दिरोधा भास है अज़ा साब आपकी किताब मैंने देखी जैसे आप कहते ना कि जो लोग हैं वो इतनी मेहनत नहीं करते राहुल जी उतनी महनत नहीं करते वो गाओं में नहीं जाते अगर वो करते शायद बहतर होता लेकिन आप ही तो नहरू गांधी परिवार के लोगों को घर-घर से बुला-बुला के इलेक्शन लड़वाते थे आपने अपनी किताब जिक्र किया है 1999 में मैं मैं सोनिया गांधी कॉंगरिस के दिक्ष नहीं बनना चाहती थी छे मैंने इंतजार करना चाहती थी आपने ही परसुइट करके बनाया हर प्रिस्तिती में किसी ने किसी का उप्यूग होता है और हर आदमी का हर से भी तक उप्यूग नहीं रहता जयसे हकेक्त है कि सबसे पहले सुनियां गांडी को लाइक सबसे पहले मैं ही राहू राजिय। गांडी और इन्दरा गांडी के बारे में हमारी चर्चा हुई थी उनको राजじゃない टीवनाने की ये कौइंसिडंस है कि उनकी मिसिज को लाने का भी हमारे वक्त वे शुरू हुआ क्यूंकि केसरी जी के वक्त वे जब अठ़ने में का एलेक्शन हुआ तो मैंने इनको कहां कि भाई कंपेन के लिए अब केसरी जी तो बिचारें कंपेन वाले थे नहीं मैं अपने केंपेंड करनी नी दिया उने और उसी एलेक्शन से सुनियाई जी को प्रजेक्ट हिया वो चेर्मेन थे केंपेंड कमीटी के में कंड्वीनर था और चेर्मेन बाई वर्चू आफ प्रेजरेंड थे लिगर बिचारे साधार वो स्पीकर भी अच्छे नी थे और कहीं ज़्यादा जाते थी थे ओल्ड थे तो मैंने उनसे कहा भाई अगर सुनियाजी से परचार कराएं तो क्या बुरी बात है तो कहा मैं तो अतना अच्छी तरह से नी जानते हो तुम जानते हो अच्छी तरह से मनवाओ मैं गया एक दुग दिन में मनवाया और ने परचार किया उसको डिटेल के लिए बुक पढ़ना पड़ेगी कुछ वहने के बाद हम हार गए 98 का अलेक्शन बुरी तरह हार गए हमने सोचा कि भई अब लीडर उसका कारण भी था हमारे बहुत सारी लीडर अधक्श बनना चाहते थे तो हमने सोचा यह अब सक्सेशन के लिए मुगलों की तरह जंग हो जाएगी तो नए के लिए इस जंग को रुकने के लिए कहा गवे सुनिया गांदी को लाओ तो जो उनको दो मनाने गए थे उनने कहा जी यह मान नहीं रही तो मैं क्यों नहीं मान रही कहा यह कहती छे महने का टाइम दे दो तो मैंने कहा अच्छा मैं अभी निर्दे लेता हूँ तो मैंने मैडम से पूछा क्या आप आना चाहती हैं का नहीं मुझे छे मेहने कर दे दो मैंने का मैं एक सवाल पोछूँगा आपसे उसका जवाब देजिए आप राजनीती में आना चाहती हैं के नहीं आना चाहती हैं उसने का सौनिया ग्रांदी ने का हाँ आना चाहती हूँ लिए छे मेहने के बाद मैंने I'm sorry राजनीती होती है now or never हमको आज प्रेजिनेट की जरूत है हमारे इस वकत वेक्यूम है उस वेक्यूम को फिल करने लिए हमारे यहां लड़ाई है हमने आज तो चुनना है प्रेजिनेट हम बगएर प्रेजिनेट शे महने तो नहीं रह सकते तो या आप आज प्रेजिनेट बनेंगी या कभी भी नी बनेंगी तो वेसिस गंदी ने एक दम कहा कि आज चलो बन जाओगी तो बन गई तो उसकी एक्सेप्टबिल्ली हो गई मैं पश्ता नहीं रहा हूँ रहा है कि सुनिय जी को बनाने के लिए सीतराम केसीर कमरे में बंड कर दिया बाद मुन को खसीट के बाहर निकाला सब बक्वास वो घर चले गए थे साथ में वरकिंग कमेटी के दो लोग गह थे आपने किता में जिक्र किया है बेलारी का जहां से आप ले गए थे सुनिया जी को चुना लड़ाने के लिए हाँ वो ठीक है उसका मैंने जिकर किया अभी मैंने किया कि उसको मैंने इसलिए कहा था क्योंकि उसने वो वहां से लड़ी रही थी राइबरिली से तो मैंने सौनिया जी को कहा कि आप राइबलिरी से तो आपका फैमिली सीट है कोई करेड़ जाए आप करनाटिक से सौथ से जीत के आओ तो एक सौथ वे कांगर्स की मैंने हमेशा जो किया वो कांगर्स के हित में किया जब जीत गई तो कांग्रस के हित में सोनिया गांधी को मैंने कहा कि इंद्रा जी ने भी एक गलती की थी अब आप गलती नहीं करना कि सौच से तुम रिजाइन करोगे और यहां फिर अपनी कांशों से रख पकड़ोगे आप करनाटक रखो अपने पास और राइबरेली में प्रियंका को लगाओ क्योंकि प्रियंका आपकी इलेक्शन इन्चाइज रही है उसको जानकारी है लेकिन दूसरे तीसरे दिन देखा कि उनने उसको नहीं दिया और किसी को दिया उन्हें बेलारी उन्होंने रिजाइन कर दिया था बेलारिस है तो एक तरफ केरला है लेकिन प्रियंका गांधी को एक्टिव पॉलिटिक्स में इतनी देर क्यों लगी अब वो फैमिली का मामला है वो भी अलग मामला है मैंने बुक में नहीं रिखा है कि वो फैमिली का ही फैसला था कि बेटी को नहीं लाना है सिर्फ बेटी को लेकिन प्रेयंका की खुद की हमेशा इच्छा थी सियासत मे आने की. हाँ, बिल्कुल थी. और राउल के नहीं थी. क्योंकि मैंने M.P. बने से पहरे मुझे कुछ पता नहीं है उनके बारे में. क्योंकि प्रेयंका की इतनी है कि जब राजीव जी और मैं, जब राजी जी प्राइमिस्ट और प्रेजिन थे में जनल सेक्टी था तो कभी-कभी हमारे दो बच जाते थे डिनर के बगएर तो वो अंदर जाते थे और वहां से कुछ जो खाना है बचाता है वो टेबल में ले आते थे तो मैं का होँँ सोय होंगे तो वो कहता है ने लड़की अभी इनजार करती तो उसका मनलब है कि तब के जमाने से वो देख थी कि इसमें बड़ा वहरत वाला काम पहा है दो दो बजीब तक तो बच बे और वो आती जाती थी कभी देखने भी कि ये इतने देर तक काम कर रहे है तो एक एप्टिचोड मैंने उसमें देखा था अब सुनते हैं कि क्योंकि सुनिया जी का सौथ बहुत अच्छा नहीं रहता तो रैबरी ली नहीं लड़ेंगी और प्रियंका वहाँ से लड़ेंगी अब उनके घर का मामला है उसमें हमें कुछ कहना नहीं है आप तो घर को जानते हैं अच्छी तरह से दोगो हम पुलिटिकल बात करें अभी हम घर की बात देख हम कभी इनके नहीं करेंगे घर के उनके एक और मिम्बर है रॉबर्ट वर्डरा आँ मैं उसमें बात नहीं करेंगा नहीं उन्होंने ये कहा कि वो राजनीती में आना चाहते हैं आए ये तो उन्होंने का मैंने पब्ली रेफिए इतना काम किया है कि मैं आउंगा तो बहुत अच्छा परफॉर्म करूँगा देखो लाखों लोग राजनिती में हैं लाखों लोग हमारे एलिक्टेड ही कितने लाखों हमारे इस पजाइद समालते हैं तो वो नहीं लगता आपiceps सकते हैं कांगर्स पार्टी को अब जो हैं उतने पहले सवाल ने आपके साब से कौन हो सकता था जो लीड कर सकता था पार्टी को आगे ले जा सकता था अब ये लडाई तो छे साथ साल से चल रही है राहुल गांदी जी को हमने अलेक्ट किया सौनिया जी चाहती थी उन्होंने उसको वाइस प्रिजिनर्ट बनाया उसके बाद सबने प्रिजिनर्ट बनाया हमने भी उसके स्पोर्टर थे प्रिजिनर्ट बना दे बे लेकर आधे रास्ते से रिजाइन कर दिया और आधे रास्ते में रिजाइन किस पे किया मैं कहूंगा नहीं वो मझे अच्छा नहीं लगते किया राहूल गांदी बाहर जाकर हमारी देश की शवी खराब कर रहा है आपको क्या लगता है वो कैसे यह सब सम्हाल पाएंगे लेकि जब हम यूनियर मिनिस्टर बने थे 31-32 साल की उमर में तो हमें यही बताए गया था कि जब विदेश जाओ तो ना अपने देश के बारे में कोई बुरी चीज़ कहना ना देशवासियों के बारे में बुरी कहना और ना सरकार के बारे में कोई बात करना क्योंकि विदेश में आपके दोस्ट देश भी है दुश्मन दोस्ट भी है वो फिर आपसे बात निकालना शुरू करेंगे और आपको कोट करेंगे कि ये वह हिंदुस्तानी आया था ये ये बोल रहा था हिंदुस्तान के बारे में वहां की सुवेता के बारे में, वहां की कल्चर के बारे में, वहां के कास्टिजम के बारे में, वहां के कुमिनलिजम के बारे में तो ये हमारी अंदरोनी चीज़े हैं, हमको खुटी करनी है विदेश को, दुनिया को इसमें नहीं अन्वालू करना है जैसे आपकी ट्रेनिंग हुई, आपको किसी ने बताया कि क्या क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या कहना है, क्या नहीं कहना है विदेश में क्या कहना है क्या सा विवार करना है तो इनको किसे ने नहीं सिखाया जब माइंड सेड मनता है कि मुझे सब कुछ मालूम है पुरी दुनिया के बारे में तो उसका इलाज क्या है ये तो वो कहते है कि मोदी जी को कुछ ने वालू मुझे सब मालूम है और इसलिए मोधी जी मुझे डरते है और ये वो दोनों जाने कौन किस से डरता है एक और ब्रेक के लुकेंगे और ब्रेक के बाद आपके अदालत पर उलाम नभी आदाद पर इजामात और सवालात का एक और अपने बुक में लिखा है कि वो जो सुच्वा जी ने कहा कि वो अपने बाल साफ करवा के मुंडन करा के पुरे देश में घूमेंगी तो मेरे ख्याल में उससे फैमिली डर गई वेल्कम बैक आपके अदालत में आज हमारे मेंबाने गुलाम नभी आजाद आपके अदालत में अगला आजाद आपकी अदालत में सीनियर लीडर गुलाम नभी आजाद पर इल्जाम है कि ये लोगों को गुमरह करते हैं आजाद साब अपनी किताब में आपने लिखा है कि एक समय ऐसा था कि आप कॉंग्रेस प्रेजिन्ट बन सकते थे आप सीनियर थे अनुभवी थे बनते बनते रह गए क्योंकि आप मुसल्मान थे माइनौर्टी से थे यह नहीं कहां एक सदर्ब में मैंने हिस्ट्री की बात लिखी कि उस वकट तकरीवन साथ या पैंसेट साल 47 से पहले कॉंग्रेस रही उन साथ पैंसेट सालों में बाराई या तेरा माइनर्टीज के अधख्ष रहें राश्ट्रे कॉंग्रेस के लें 75 साल में एक भी नहीं रहा अज जिसको चाहो बना सकते थे क्यों नहीं बनाया है लेकिन हमने तो वही बताया है ना खाली सेकोजम कहने से कुछ नहीं होता उस पर एक्ट भी तो करना है जैसे आप माइनर्टी का होनी की बज़े से बनते बनते रह गए सुन्या गांधी भी प्रधानमंतरी बनते बनते रह गए क्या इसलिए वो माइनर्टी की थी या फॉरेंड थी इसलिए ने खेर वो तो माइनर्टी न समझती है अपने आपको और receipt क्योंकर मैजर्टी से यजादी की है लेकिन उसका minority majority से और उनको minority लिया भी नहीं किसी ने majority ही लिया और उन majority का practice भी करती हैं Hindu धर्म को practice करती है लेकिन उनका family का कुछ problem था कि उसमें विवाद मैंने अपने book में लिखा है कि वो जो सुच्वाज जी ने कहा कि वो अपने बाल साफ करवा के मुंडन करा कि पूरे देश में घूमेंगी तो मेरे ख्याल में उससे फैमिली डर गई कि बहुए एक नया विवाद खड़ा हो जाए मुश्किल से तो हुकूमत में आये हैं तो बहतर है लेकिन कभी आपकी बात नहीं हुँ इस बारे में मैं मालू है फैमिली की चीज़ें कई चीज़ें मैंने कहा कि मैं फैमिली पर नहीं आना चाहता हूँ और अच्छी बात नहीं बेरे लिए उस समय देखे मैं क्यों कहा रहा हूँ आपने गुमरा कि आपने लडी एफ को समाजवादी पार्टी को बी एस पी को इन सब नेताओं से आप विले थे आपने उनसे कह दिया था कि सोनिया जी प्रधान मंत्री बनने वाली है लेकिन हमारी तीन चारी लोग उस वकत हम थे मिस्स गांदी थे एहमद भाई थे और परणबदा थे इस किंसल्टेशन में तो जब उनने डिसाइड किया तो मैं मीटिंग से उठके चला गया और शाम को तीसरी मीटिंग में गया नहीं मीटिंग में तो हमने अपना विरोध लेकिन उनने कहा हमारी कुछ फैमली मजबूरिया है वो बताई हैं और मैं चुब बढ़ लिया और डॉक्टर मनमौन सिंग को क्यों चना शरीफ आदबी थे पड़े लिखे थे विद्वान थे बहुत अच्छे फिरांस मेंस्टर थे हम गौत कुलीग रहे मनमौन सिंग जी पांच साल फिरांस मेंस्टर थे मैं सिविलेशन टूजर मेंस्टर था हमारी बहुत अच्छी बनते थी और इमानदार थे बहुत इमानदार आपने कभी निस्टा कि प्रणम मुकर जी अगर प्राइमीस्टर बनते तो बहतर देश को चला सकते थे वो भी एक अब इतने तो च्वाइस आपको जिसको हमने चुन लिया था तो उनकी कमपेटिबिल्टी तो होने चाहे थे उनको किस से ज्यादा बन सकती थी और एक छबी बनी थी मनमुन सिक जी ऐस फ्राइंस मेस्टर कि भाई जो कुछ भी उबलब्दी हुई चाहे प्राइमीस्टर नरसमाराओ था लेकिन फ्राइंस मेस्टर पर लूंगो विश्वास था क्योंके एकानिमिस्ट थे दुनिया के जाने माने एकानिमिस्ट थी लेकिन उस समय ये बात बहुत पब्रिसाइज की गई कि मनमुन सिंग को इसलिए बनाया गया कि वो माइनॉर्टी से आते हैं रियल माइनॉर्टी तो कुछ सिख है नहीं रियल माइनॉर्टी तो आपको बालू में कोद है एक एंटनी जैसे नेता कहते हैं वी नीड हिंदूस हमें हिंदूों की जरूरत है अब वो स्पाइनलेस आदमी हैं बचारे जैसे एक कॉंगर्स के स्पोक्स पसंद सुर्जेवाला ने कहा कि राहूल गांदी सिर्फ हिंदू नहीं है जन्यूधारी हिंदू है और फिर भी प्रो मोदी हम है वो नहीं है तो चुनाओ में आजकल हिंदू की जरूरत पढ़े है ये चुनाओ ही तो सबसे बड़ी बसीवित था तंता में से सबाद जिस तरह से कॉंगर्स से लिए क्या दोजार चुबिस में बीजेपी को चुनोती दे पाएगी आपको क्या लगता है देखें मैं कह सकता हूँ लगन कहूंगा नहीं कांगर्स में इदनी छोटे लोग आ गए है आज के हर चीज़ को वो सचा सुनना नहीं चाहता है वो आपको मीर जाफर कहते हैं मीर जाफर तो ये लोग है जो कांगर्स में बैठ कर कांगर्स को डुबा रहे हैं हम बैठ कर भी बाहर हम बैठ कर भी हम बाहर अपोजिशन में रहकर भी कहते हैं कि कांगर्स सरवायू करनी चाहिए democracy के हिट में है congress वालियों के हिट में congress वाली deserve नहीं करते है लेकिन जमुरियत के हिट में है एक और national party होने चाहिए दो national party होंगी जमुरियत है ही नहीं, लोग तंत्र खतम हो गया मोधी जी ने खतम कर दिया, सबका गला गोर दिया तो उसके लिए ये उनकी मदद कर रहे है अगर मौधी जी ने ये तो मौधी जी की मदद कर रहे है 24 गंटे मौधी जी अगर 24 गंटे सता में रहने के लिए हैं कांगरेस लीडिशिप 48 गंटे काम कर रहे हैं उनको सता में रहने के लिए तो उनका सवाल रह गया कि 2024 में आपको क्या लगता है ने ने मैं अगर कहूँगा कि ये हार है वो जो होते हैं अगर मैं कहूँगा BGP जीत रहेंगे कि ते BGP वाले मैं कहूँगा कांगरस आगे बढ़ रही कांगरस याइन कर रहे ने लेकिन आप जनता को बता सकते हैं चुपचा बता दिये कोई सुनने रहे आपको भी मालूम है आपको भी मालूम है क्या होना है मचको भी मालूम है इनको भी मालूम है क्या होना है तो एक ब्रेक के रुखते हैं ब्रेक के बाद सुनेंगे आपके अदालत में आज के जज फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर दिनिश त्रिवेदी का फैस्ट बेलकम बैक आपके अदालत में आज हमने मुकदमा चलाया देश के सबसे अनुभवी नेताओं में से एक सबसे सीनियर गुलाम नभी आजात पर हमने उनसे पूछा कांगरेस पार्टी के बारे में नरिद नबोदी के बारे में राहूल गांदी के बारे में सुनिया गांदी के बारे में उनके पचास बरसों के रादनीती के अलगला तरेके उतार चड़हा के बारे में अब वक्ति आपकी अदालत में आज की जज़ फॉर्मर यूनिन मिनिस्टर दिनेश्तर वीदी के फैसलेगा देखें यह आपकी अदालत है आपकी अदालत मतलब जन्ता की अदालत और यह भी सही है कि खरा सोना वही होता है जो तपके उभर आता है और जो थोड़ी बहुत तपन गुलाम नभी आदाद की बाकी रह गे थी वो हुनार वकील रज़त सर्मा जी ने अपने कठिन से कठिन सवाल पूछ कर वो भी आज पूरी कर दी अब सवाल ये था पहले की बेवफा तो याद आ गया जो कहते हैं बेवफा वो जानते नहीं वफा क्या है मुझे आज भी वो मनजर याद आता है जब मैं भी राजसभा में था एक देश के नेता हमारे प्रधान मंतरी मोदी जी और दूसरे विपक्षिक नेता गुलाम नभी आजाद जी भाउकता का सवाल आया तो आज मैं यह भी इडालत को कहना चाहूंगा कि वो मनजर ऐसा था कि हम सब भाउक हो गए थे एक पर्टिक्लर पार्टी की बात हम नहीं करेंगे वो भाउक हुए थे कर नहीं पता नहीं मगर हम सब बहुत भाउक हुए थे क्योंकि भावुक्ता थी देश के बारे तो कहते हैं न मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा तो दोनु का सुर बना तो हिंदुस्तान का सुर बना आपने आखिर में कहा कि आप यदि पॉलिटिशन नहीं होते तो आप माली होते तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज भी आप माली है और ये हिंदुस्तान एक बड़ा चमन है इस चमन को आप अच्छी तरह सीचे और हमारी इस जदालत की शुब कामना आपके साथ है और ये चमन हसे फूले और आगे बड़े मजबूत रहे इस उमीद के साथ, यकीन के साथ कि गुलाबना अभी आजाद इसी तरह से जनता की सेवा करते रहेंगे वो स्वस्त रहेंगे और देश को आगे बढ़ाने का काम इसी तरह करते रहेंगे आज का मुकद्मा ये खत्प करते हैं अगले हक्ते आपसे मुलाकात होगी एक नई शक्सियत के साथ तब तक लिए नवस्कार अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा आपकी आधालत रजट शर्मा के साथ आपके दालत में आपका बहुत बहुत वागत है